यदि हम वायु के घर्षण के मानने को नगण्य मान लेते हैं, उस कंडीशन में किसी भी ग्रह के चारों ओर गति करता हुआ उपग्रह लगातार उसी कक्षा में गति करता रहेगा। पर बच्चों, यह वायुमंडल का घर्षण नगण्य नहीं होता और इसलिए हम देखते हैं कि ग्रह के चारों ओर गति करता हुआ उपग्रह धीरे-धीरे वृत्तीय मार्ग से सर्पिलाकार मार्ग अपना लेता है और धीरे-धीरे ये पृथ्वी पर वापस आ गिरता है। पर कहाँ? एक्चुअली वो पृथ्वी पर आने से पहले ही इस वायुमंडल में होने वाले घर्षण के कारण जो ऊष्मा उत्पन्न होती है, उस ऊष्मा के कारण जलकर नष्ट हो जाता है। तो बच्चों, हम देखते हैं कि इस उपग्रह का कक्षीय चाल कितना होना चाहिए। बच्चों, इसके लिए मान के चलते हैं कि पृथ्वी का द्रव्यमान m है और मान लीजिए पृथ्वी की त्रिज्या r है। अब किसी भी उपग्रह को इसकी सतह से h ऊंचाई पर हमको कक्षा स्थापित करनी है, या यूँ कहें कि ये उपग्रह जिस कक्षा में घूम रहा है उसकी त्रिज्या r प्लस एच होनी चाहिए। अब इस कक्षा में घुमाने के लिए इस उपग्रह का कक्षीय चाल का सूत्र क्या होगा, इसे हम ज्ञात करते हैं। अब इस उपग्रह का द्रव्यमान हम m मान लेते हैं और यह उपग्रह इस ग्रह के चारों ओर वृत्तीय मार्ग पर गति कर रहा है, जिसकी कक्षा की त्रिज्या r प्लस एच होगी, यानी कि हम स्मॉल r बराबर r प्लस एच ले रहे हैं। अब यह उपग्रह इस ग्रह के चारों ओर वृत्तीय मार्ग पर गति कर रहा है। हमने उपग्रह के प्रक्षेप्य के सिद्धांत से जाना था कि इसे वृत्तीय मार्ग पर गति करने के लिए पर्याप्त अभिकेंद्र बल इस ग्रह के द्वारा गुरुत्वीय बल से ही प्राप्त होगा। इस ग्रह के द्वारा इस उपग्रह पर लगाया गया गुरुत्वीय बल होगा F equal to G M M upon R square, जबकि इस उपग्रह को ग्रह के चारों ओर गति करने के लिए जो अभिकेंद्र बल है उसका फॉर्मूला होगा M V O square upon R. V O हम ऑर्बिटल वेलोसिटी ले रहे हैं, यानी कि इस उपग्रह का कक्षीय चाल। अब यहाँ पर ये जो कक्षीय चाल है वो क्षैतिज के समांतर होता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम शुरू से ही इस उपग्रह को क्षैतिज के समांतर प्रक्षेपित करते हैं। हमने इस वीडियो से देखा था बच्चों कि जब रॉकेट लॉन्च किया जाता है तो वो सीधे-सीधे ऊपर ऊर्ध्वाधर भेजा जाता है। सीधे ऊपर ऊर्ध्वाधर भेजने का सिर्फ एक ही मकसद होता है कि वायुमंडल में तय की गई दूरी इस रॉकेट के द्वारा सबसे शॉर्टेस्ट हो।
क्योंकि वायुमंडल में जितनी अधिक दूरी तय करेगा, इस रॉकेट को इस वायुमंडल के द्वारा उतना ही घर्षण बल प्राप्त होगा और जितना ज़्यादा घर्षण बल होगा तो उतनी ही ज़्यादा ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न होगी, जिसके कारण रॉकेट के जल के नष्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए रॉकेट को जब प्रक्षेपित किया जाता है तो सीधे ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर भेजा जाता है, जब तक ये मैक्सिमम वायुमंडल को क्रॉस कर ले। और जब इसको कक्षा में स्थापित करने की बारी आती है, मतलब दो स्टेज तब तक लगभग पार हो जाए होते हैं और अंतिम स्टेज बचा होता है जब सैटेलाइट को हमको ऑर्बिट में बैठाना होता है। उस कंडीशन में लगभग रॉकेट वायुमंडल को पार कर चुका होता है और इस स्टेज में रॉकेट अब स्लांट हो जाता है, तिरछा हो जाता है और इसकी दिशा कुछ ऐसी होती है कि ये सैटेलाइट को क्षैतिज वेग प्रदान कर सके, इस क्षैतिज के समांतर। और इसलिए हमने यहाँ चित्र में इस ऑर्बिटल वेलोसिटी को क्षैतिज रूप में दर्शाया है। हम देख रहे हैं कि इस पृथ्वी के तल के ये समांतर दिख रहा है, यानी कि हम इसको क्षैतिज माने तो ये क्षैतिज के समांतर है। और इस प्रकार जब वेग दिया जाता है तो यह पृथ्वी की सतह पर वापस नहीं गिरता, बल्कि एक निश्चित कक्षा में इस ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने लगता है। और परिक्रमा करते हुए इस उपग्रह को अभिकेंद्र बल इस पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा ही प्राप्त होता है। पृथ्वी के द्वारा आरोपित गुरुत्वाकर्षण बल का फॉर्मूला होगा F equal to G M M upon R, जबकि पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करते हुए इस उपग्रह का अभिकेंद्र बल होगा M V O square upon R, जहां वी ओ इस उपग्रह का कक्षीय चाल है। अब उपग्रह के प्रक्षेप के सिद्धांत के अनुसार ये दोनों ही बल बराबर होंगे।
और यहाँ से वी ओ स्क्वायर बराबर होगा जी एम अपॉन are और वी ओ बराबर होगा root under G M upon R. यहाँ पर आर इस उपग्रह के कक्ष की त्रिज्या है, इसलिए आर बराबर हम आर प्लस एच लिख सकते हैं। तो वी ओ बराबर होगा root under G M upon R plus H. यदि पृथ्वी तल पर गुरुत्वीय त्वरण जी हो तो जी बराबर G M upon R square होता है और यहाँ से जी एम बराबर हम लिखेंगे जी आर स्क्वायर और यह मान इस समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा वी ओ बराबर root under G R square upon R plus H. और इस प्रकार यदि हम आर को इस रूट से बाहर लेते हैं तो ये हो जाएगा वी ओ बराबर R root under G upon R plus H. और इस प्रकार किसी भी उपग्रह की कक्षीय चाल को समीकरण एक, दो या समीकरण तीन के रूप में दर्शाया जा सकता है।
यदि उपग्रह पृथ्वी के बहुत निकट हो, उस कंडीशन में R plus H यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या और उपग्रह की उसके सतह से दूरी लगभग आर के बराबर ही होगी, यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या के बराबर ही होगी, या यूँ कहे हम h को नेग्लेक्ट कर रहे हैं, इसलिए R plus H बराबर आर होगा। और समीकरण तीन में यह मान रखने पर हमें मिलेगा VO बराबर R root under G upon R. और यदि इस आर को मैं रूट के अंदर ले जाऊँ तो ये आर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिखेंगे root under G R square upon G और VO बराबर होगा रूट अंडर जी आर.
तो बच्चों, इस सूत्र से हमने देखा कि किसी भी उपग्रह का कक्षीय चाल उस उपग्रह के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। सूत्र से हम देखें तो कक्षीय चाल का मान निर्भर करता है केवल ग्रह के द्रव्यमान पर और ग्रह की त्रिज्या पर। यहाँ पर इस फॉर्मूले से हम देख रहे हैं यहाँ जी भी आया है, तो हम ये भी कह सकते हैं कि कक्षीय चाल निर्भर करता है किसी भी ग्रह के गुरुत्वीय त्वरण के मान पर। एक्चुअली गुरुत्वीय त्वरण का मान ग्रह के द्रव्यमान पर ही निर्भर करता है, उसकी त्रिज्या पर ही निर्भर करता है। तो या तो हम द्रव्यमान और त्रिज्या भी बोल सकते हैं या फिर ग्रह का गुरुत्वीय त्वरण भी कह सकते हैं। अब हम पृथ्वी के लिए किसी भी उपग्रह का कक्षीय चाल कितना होता है इसका कैलकुलेशन करते हैं। सूत्र है VO बराबर रूट अंडर आर जी। अब पृथ्वी की त्रिज्या 6400 किलोमीटर होती है, जिसको हम 6.4 point four into ten to the power six metre लिखते हैं। और पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। ये दोनों ही मान इस सूत्र में रख के कैलकुलेशन करने पर हमें पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहे उपग्रह के लिए कक्षीय चाल का मान मिलता है 7.9 किलोमीटर प्रति सेकंड। अब हम देखते हैं कि पृथ्वी के चारों ओर इसे एक चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा। पृथ्वी के चारों ओर या यूँ कहें किसी भी ग्रह के चारों ओर उपग्रह को चक्कर लगाने में जितना समय लगता है उसे हम उस उपग्रह का परिक्रमण काल कहते हैं, यानी कि टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट। इसे हम कैपिटल लेटर टी से दर्शाते हैं। अब मान लीजिए हमने यही पृथ्वी ली है और यहाँ एक उपग्रह गति कर रहा है, इसके चारों ओर परिक्रमा कर रहा है, इसका परिक्रमण काल ज्ञात करना है। अब यह भी मान के चलते हैं कि यह उपग्रह एच दूरी पर है, यानी कि इस उपग्रह की जो कक्षा है उसकी त्रिज्या होगी आर प्लस एच।
बच्चों, हम जानते हैं कि दूरी और चाल में क्या संबंध होता है। सूत्र अनुसार चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, तो समय बराबर होगा दूरी बटे चाल। बच्चों, यहाँ पर हम कक्षीय चाल की बात कर रहे हैं और एक कक्षा में घूमने के लिए जितना समय लगता है उसे हम परिक्रमण काल कहते हैं। तो यहाँ पर हम सूत्र को कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं, परिक्रमण काल बराबर कक्षा की परिधि, मतलब एक चक्कर लगाने में जितनी तय की गई दूरी है वो इस कक्षा की परिधि होगी, अपॉन कक्षीय चाल। इस कक्षीय चाल को हम VO से दर्शाते हैं। तो T बराबर होगा टू पाई आर, इस कक्षा की परिधि होगी टू पाई आर और हमने इस उपग्रह का कक्षीय चाल VO लिया है तो VO लिख देते हैं। और अभी हमने VO का सूत्र ज्ञात किया, VO बराबर होता है जी एम अपॉन are. तो यहाँ पर हम मान को सब्स्टिट्यूट करते हैं तो T बराबर होगा two pi R upon root under G M upon R. अब ये अपॉन में है, इसको व्युत्क्रम करके हम गुणा में लिख देते हैं तो T बराबर होगा two pi R into root R upon G M. अब देखिए, ये रूट के बाहर एक आर है, ये रूट के बाहर कैसे आया होगा? जब इसमें वर्ग होगा। तो यदि इसे मैं रूट के अंदर लिखूंगी तो वर्ग करके लिखूंगी, तो इस प्रकार लिखा जा सकता है t equal to two pi root under R into R square, मतलब आर का वर्ग करके हम इसको अंदर कर दिए अपॉन जी एम। अभी वर्ग और एक आर मिलके आर क्यूब बना देंगे। अब इस फॉर्मूले में हम जी एम का मान रखेंगे। हम जानते हैं बच्चों, गुरुत्वीय त्वरण g बराबर होता है G M upon R square, तो यहाँ से जी एम बराबर हो जाएगा जी आर स्क्वायर. अब इस मान को इस सूत्र में लिखने पर हमें मिलेगा t बराबर two pi root under R cube upon G R square. और यही किसी भी ग्रह के चारों ओर गति करते हुए उपग्रह के लिए परिक्रमण काल का सूत्र है। अब इस फॉर्मूले में हम स्मॉल are का मान रख देते हैं, क्योंकि स्मॉल are इस, अ, उपग्रह की कक्षा की त्रिज्या है और ये पृथ्वी की त्रिज्या आर और पृथ्वी की सतह से इस उपग्रह की दूरी का योग है। तो हम आर बराबर आर प्लस एच लिखेंगे, तो फॉर्मूला हो जाएगा टी बराबर two pi root under R plus H cube upon G R square. अब आर स्क्वायर का मान इस रूट से बाहर हो जाएगा और फॉर्मूला बनेगा t equal to two pi upon R root under R plus H का क्यूब अपॉन जी। अब बच्चों, यह जो सूत्र है ये किसी भी ग्रह के चारों ओर गति करते हुए उपग्रह के परिक्रमण काल का सूत्र है। और इस सूत्र में हम देखें तो यहाँ पर कहीं भी उपग्रह का द्रव्यमान उल्लेखित नहीं है। इसका मतलब किसी भी उपग्रह का परिक्रमण काल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता।
और इस फॉर्मूले से हम देखें तो यहाँ पर h आ रहा है और h पृथ्वी की सतह से यानी ग्रह के सतह से उपग्रह की दूरी है। इसका मतलब जैसे जैसे हम उपग्रह की दूरी पृथ्वी की सतह से बढ़ाते जाएंगे तो ये परिक्रमण काल का मान भी बढ़ जाएगा। वैसे भी ये स्पष्ट है कि किसी भी उपग्रह को गति करने के लिए एक निश्चित चाल की आवश्यकता है, मतलब कक्षीय चाल तो उसका नियत है, लेकिन यदि कक्षा की त्रिज्या बढ़ा दी जाए, कक्षा बड़ा कर दिया जाए, चाल वही है, तो उसे एक चक्कर लगाने में ज्यादा समय लगेगा। और इस सूत्र से हम देखें तो किसी भी उपग्रह का परिक्रमण काल ग्रह के द्रव्यमान और ग्रह की त्रिज्या पर निर्भर कर रहा है। यदि हम स्मॉल जी की बात करें तो वो ग्रह का गुरुत्वीय त्वरण ही है और गुरुत्वीय त्वरण का मान ग्रह के द्रव्यमान और उसकी त्रिज्या पे निर्भर करता है। तो बच्चों, चाहे वो पलायन वेग का सूत्र हो या कक्षीय चाल का या परिक्रमण काल का, हमने देखा कि सूत्र में कहीं पर भी पिंड का द्रव्यमान या यूं कहें उपग्रह का द्रव्यमान का कहीं पर भी उल्लेख नहीं हो रहा है। केवल यहाँ पर ग्रह का द्रव्यमान और ग्रह की त्रिज्या ही इन सभी कॉन्सेप्ट को प्रभावित कर रहे हैं। तो क्या इस पिंड का द्रव्यमान या यूं कहें इस उपग्रह का द्रव्यमान कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखता? हम उसके द्रव्यमान को नेग्लेक्ट कर सकते हैं? ऐसा नहीं है बच्चों। जब हमें अधिक द्रव्यमान वाले उपग्रह को प्रक्षेपित करना हो तो उस समय अधिक शक्तिशाली रॉकेट का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार उपग्रह का द्रव्यमान भी अप्रत्यक्ष रूप से हमारे कैलकुलेशन में जरूर रहता है। अब बच्चों, हम पृथ्वी की सतह से सबसे समीप उपग्रह के लिए परिक्रमण काल का मान ज्ञात करते हैं। सूत्र अनुसार t बराबर two pi upon r root under r plus h cube upon g होता है। यदि उपग्रह पृथ्वी की सतह से बहुत पास है, यानी r plus H को हम लगभग r मान सकते हैं, यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या मान सकते हैं। तो अब यह सूत्र हो जाएगा t बराबर two pi upon r root under r cube upon g. अब यहाँ पर r cube है तो यहाँ से r square को हम रूट के बाहर निकाल लेंगे, तो ये सूत्र हो जाएगा t बराबर two pi upon r into r root under r upon g. यहाँ से r और r cancel हो जाएगा तो t होगा two pi root under r upon g. और यहाँ पर r और g का मान और पाई का मान यदि सूत्र में रखें तो हम पृथ्वी के सबसे समीप उपग्रह के परिक्रमण काल का कैलकुलेशन कर सकते हैं। पृथ्वी की त्रिज्या होती है r बराबर six point four into ten power six metre per second.
G बराबर होता है 9.8 मीटर पर सेकंड पृथ्वी की सतह के लिए और पाई का मान हम 3.14 लेते हैं और इन सारे मान को इस फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट करने पर हमें पृथ्वी के सबसे पास वाले उपग्रह का परिक्रमण काल का मान मिलेगा 5074 सेकेंड। और इसे यदि मिनट में चेंज करूँ तो ये होगा t बराबर 84.4 मिनट, लगभग इसके आसपास ही ये मान आएगा। तो इस प्रकार हम देखें कि जो सबसे पास उपग्रह है उसका ऑर्बिटल वेलोसिटी यानी कि कक्षीय चाल 7.9 किलोमीटर पर सेकेंड है और इसका परिक्रमण काल 84.4 मिनट का होगा। तो बच्चों इसी फॉर्मूले के आधार पर चलो एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनाते हैं।
पृथ्वी तल से 2000 किलोमीटर की ऊंचाई पर परिक्रमा करने वाले कृत्रिम उपग्रह के कक्षीय वेग एवं परिक्रमण काल की गणना कीजिए। पृथ्वी की त्रिज्या 6.4 point four into ten power six metre तथा गुरुत्वीय त्वरण 10 मीटर प्रति सेकंड लीजिए। बच्चों, इस प्रश्न में दिया गया है पृथ्वी की त्रिज्या 6.4 point four into ten to the power six metre है, यानी कि आर का मान दिया गया है। और पृथ्वी की सतह से इस उपग्रह की दूरी यानी कि हाइट बराबर 2000 किलोमीटर है, तो हम लिखेंगे 2000 into ten to the power three metre और इसे हम लिख सकते हैं 2 into ten to the power six metre और g बराबर है 10 मीटर प्रति सेकेंड और इस प्रकार VO बराबर होगा R root under G upon R plus H और VO का मान और इन सारे मान को इस सूत्र पर रखने पर हमें मिलेगा VO बराबर 6.4 point four into ten power six root under ten upon six point four into ten to the power six plus two into ten to the power six और सरल करने पर हमें VO बराबर प्राप्त होगा 6.98 point nine eight into ten to the power three metre प्रति सेकेंड। तो इसे किलोमीटर पे हम लिख सकते हैं 6.98 किलोमीटर प्रति सेकेंड। अब हम इस उपग्रह के लिए परिक्रमण काल ज्ञात करेंगे। तो परिक्रमण काल का सूत्र होता है t बराबर टू पाई ब्रैकेट के अंदर r plus h upon V O. अब सारे मान को हम इस सूत्र पे रख देते हैं, हमें मिलेगा two into three point one four bracket के अंदर six point four into ten to the power six plus two into ten to the power six upon six point nine eight into ten to the power three और इन सबको हल करने पर हमें प्राप्त होगा t बराबर seven five five seven point five second. अब इसे हम घंटे में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। हम जानते हैं कि एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं, तो एक सेकंड बराबर one upon three six घंटे होंगे। यानी कि इस मान को 3600 से भाग देने पर हमें मिलेगा 2.10। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इस उपग्रह का परिक्रमण काल 2.10 घंटे का होगा।
चलिए बच्चों, अब हम पलायन वेग और कक्षीय चाल में संबंध स्थापित करते हैं। इस संबंध के आधार पर न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और इसका डेरिवेशन भी एग्जाम में आता है। बच्चों, हमने पलायन वेग का सूत्र ज्ञात किया था VE बराबर root under two G R, जबकि ऑर्बिटल वेलोसिटी कक्षीय चाल का सूत्र है VO बराबर रूट अंडर जी आर. यदि VE को VO से भाग दूं तो होगा root under two G R upon root under G R. यहाँ से root under G R root under G R cancel हो जाएगा, तो VE बराबर VO होगा रूट टू। और इस प्रकार हम देखें कि VE बराबर होगा root two into V O. और हम यूँ कह सकते हैं कि किसी भी ग्रह के लिए पलायन वेग का मान उसके कक्षीय चाल के मान से रूट टू गुना होगा। या दूसरे शब्दों में हम कहें कि मान लीजिए ग्रह है, उसके चारों ओर एक उपग्रह किसी नियत कक्षीय चाल पर घूम रहा है। यदि उस उपग्रह के कक्षीय चाल को रूट टू गुणा बढ़ा दिया जाए, यानी 1.414 से गुणा कर दिया जाए, तो वह उपग्रह उस ग्रह के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाएगा। अब बच्चों, हम तुल्यकाली या भूस्थायी उपग्रह के बारे में चर्चा करते हैं, जिसे हम इंग्लिश में जियो स्टेशनरी या जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट के नाम से जानते हैं। जैसा कि बच्चों नाम से ही समझ में आ रहा है, भूस्थायी यानी कि एक निश्चित भूभाग के सापेक्ष उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं होना। और ये कैसे संभव हो सकता है, और ऐसा होने के लिए इस सैटेलाइट में क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए? बच्चों, हम जानते हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रही है। इसके साथ-साथ पृथ्वी अपने अक्ष पर भी घूर्णी गति कर रही है, पश्चिम से पूर्व की ओर। अब किसी सैटेलाइट को एक निश्चित भूभाग के सापेक्ष स्थायी रहना है। मान लेते हैं ये पृथ्वी है, ये घूर्णन अक्ष के सापेक्ष घूर्णी गति कर रही है पश्चिम से पूर्व की ओर। मान लीजिए हम एक क्षेत्र ले लेते हैं, इसके सापेक्ष इस सैटेलाइट को हमेशा स्थायी रहना है। तो कैसे ये स्थायी रहेगा? जब यह सैटेलाइट भी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमेगा। इस सैटेलाइट का घूर्णन अक्ष पृथ्वी का घूर्णन अक्ष ही होगा। साथ ही ये जो भूमध्य रेखा है, जो पृथ्वी को बराबर दो भागों में विभाजित करती है, इस तल पर ही इस सैटेलाइट का घूर्णन तल हो।
और पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमते हुए एक चक्कर 24 घंटे में लगाती है, तो इस सैटेलाइट को भी एक चक्कर 24 घंटे में ही लगाने हो। तो इस प्रकार हम देखें कि भूस्थायी यानी कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की निम्न विशेषताएं होनी चाहिए। पहला, इसका परिक्रमण काल 24 घंटे होना चाहिए। इसका घूर्णन अक्ष पृथ्वी का घूर्णन अक्ष ही होना चाहिए। इसका घूर्णन तल पृथ्वी के भूमध्य रेखा से गुजरने वाला तल होना चाहिए और साथ ही ये पृथ्वी के चारों ओर पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर गति करे। और जिस कक्षा में ये जियो स्टेशनरी सैटेलाइट चक्कर लगाता है उस कक्षा को हम स्पेशल नाम से पुकारते हैं। इसे हम पार्किंग कक्ष कहते हैं, यानी कि पार्किंग ऑर्बिट, क्योंकि ऐसा प्रतीत होता है कि हमने सैटेलाइट को इस भूस्थल के सापेक्ष पार्क कर दिया है और इसी के आधार पर इसकी कक्षा को हम पार्किंग कक्षा के नाम से पुकारते हैं।